हेलो दोस्तों, मैं हूँ राम और आप सभी का फिर से स्वागत करता हूँ मेरे अपने यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों आज हम बहुत ही यूनिक और प्रोफेशनल पोस्टर डिजाइन करना सीखेंगे, जैसे कि आप सभी को स्क्रीन पे दिख रहा है। तो बिना देरी करते हुए चलिए स्टार्ट करते हैं। हम आ गए फोटोशॉप सीसी में। मैं जाता हूँ फाइल में और यहाँ से एक न्यू फाइल क्रिएट करता हूँ और यहाँ पे जाता हूँ प्रिंट में। यहाँ पे ये साइज़ को सेलेक्ट करूँगा। यहाँ पे साइज़ है 8.5 विड्थ है इसका और हाइट है 11 और यहाँ पे 300 इसका रेजोल्यूशन है, कलर मोड आरजीबी और यहाँ पे फाइल नेम देता हूँ मैं पोस्टर डिज़ाइन और यहाँ से क्रिएट करता हूँ। तो ये हमारा डिज़ाइन साइज़ आ गया। अब मैं जाऊँगा यहाँ पे सॉलिड कर लूँगा बैकग्राउंड के लिए और यहाँ पे इस तरह मैं नीचे की तरफ आके डार्क कलर पिक करूँगा तो इसका कलर कोड यहाँ पे जनरेट हो जाएगा। ओके करूँगा। अब मैं इसी को एक न्यू लेयर लूँगा और यहाँ पे जाऊँगा कलर बॉक्स पे और इस बैकग्राउंड पे क्लिक करूँगा और इसी से रिलेटेड मैं ऊपर की तरफ जाके कलर पिक करूँगा, लाइट कलर, ये इसका कोड यहाँ पे जनरेट हो जाएगा। ओके करूँगा। अब मैं जाऊँगा ब्रश में, ब्रश में जाके यहाँ से सब पे चूज़ करूँगा, इसे क्लोज़ कर लूँगा और यहाँ पे क्लिक करूँगा तो कुछ इस तरह इफेक्ट आएगा। अब मैं यहाँ पे मूव टूल सेलेक्ट करूँगा। अब इन दोनों को सेलेक्ट करूँगा कंट्रोल से और कंट्रोल जे करके इसका एक डुप्लीकेट निकाल लूँगा, राइट क्लिक करूँगा और यहाँ पे स्मार्ट ऑब्जेक्ट कर लूँगा। अब मैं जाऊँगा फिल्टर में और यहाँ से जाऊँगा नॉइज़ में, यहाँ से करूँगा ऐड नॉइज़ और यहाँ पे ऐड नॉइज़ करके मैं यहाँ पे 6 रखूँगा, ओके करूँगा। अब मैं इन सारे लेयर को मैं लॉक कर लूँगा, शिफ्ट पकड़ूँगा तो ये सारे सेलेक्ट हो जाएंगे। अब यहाँ पे लॉक को प्रेस करके मैं इसे लॉक कर लूँगा ताकि हमें डिज़ाइन ही लेना। अब मैं जाऊँगा यहाँ पर, जो कि मैंने यहाँ पे डिज़ाइन रखा हुआ है, ये मैंने फ्री पिक से डाउनलोड करके रखा हुआ है, तो इसका लिंक आप सबको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। और ये इस डिज़ाइन मैंने कौन कौन से फॉन्ट यूज़ किए हैं, इसका नेम है सब, और ये हमारे टेक्स्ट रहे, तो इस टेक्स्ट को हम मैनेज करेंगे। पहले तो मैं इसे इस तरह सेलेक्ट करके यहाँ पे इस तरह रख लूँगा और एक एक करके हम मैनेज करेंगे। यहाँ पे इस तरह टेक्स्ट को सेलेक्ट करके मैं कंट्रोल टी करूँगा और इसे इस तरह मैं बड़ा कर लूँगा। अब मैं जाऊँगा यहाँ पर और इस डिज़ाइन को सेलेक्ट करूँगा और यहाँ पे लाके इस तरह मैं रख लूँगा, कंट्रोल टी करूँगा और इसे 90 डिग्री पर इस तरह मैं रोटेट करके इसे इस तरह मैं बड़ा कर लूँगा और इसे बिल्कुल कॉर्नर में यहाँ पे रखूँगा। इस लेफ्ट साइड से मैं इसे बड़ा करके इसे इस तरह मैं मैनेज करूँगा, इंटर करूँगा। अब मैं इसे एक डुप्लीकेट निकालूंगा, अल्ट प्रेस करूँगा और यहाँ पे इस तरह मैं कंट्रोल टी करके इसे राइट क्लिक करूँगा और फ्लिप हॉरिजॉन्टल करके इसे इस तरह मैं रोटेट कर लूँगा और यहाँ पे इस तरह मैं कॉर्नर में से भी रख लूँगा, इस तरह थोड़ा राइट में कर लूँगा मैं, इंटर करूँगा। तो ये डिज़ाइन में कुछ इस तरह दिखेगा दोस्तों। अब मैं क्या करूँगा, अब मैं जाऊँगा यहाँ पर रेक्टेंगल सेलेक्ट करूँगा और यहाँ पे इस तरह मैं एक बॉर्डर ले लूँगा इस तरह में। अब मैं जाऊँगा बॉर्डर में और यहाँ पे मैं जाऊँगा ग्रेडियंट में और ग्रेडियंट में मैं यहाँ पे जाके ग्रेडियंट को चूज़ कर लूँगा और यहाँ पे इस तरह मैं कंट्रोल ए करके मैं इसे सेंटर मिडल में चेक कर लूँगा, कंट्रोल डी करूँगा। अब मैं जाऊँगा लेयर में और इस बॉर्डर को सिलेक्ट करके बिल्कुल बैकग्राउंड के ऊपर रख लूँगा मैं यहाँ पर, तो ये इसके पीछे चला जाएगा। मैं ये सारे टेक्स्ट को सिलेक्ट करूँगा, यहाँ पे इस तरह मैं ये टेक्स्ट को सिलेक्ट करके नीचे की तरफ आऊँगा और यहाँ पे शिफ्ट पकड़ के इस सारे टेक्स्ट को सिलेक्ट कर लूँगा, कंट्रोल जी करके मैं इसे ग्रुप कर लूँगा। अब मैं इसी पे राइट क्लिक करूँगा और यहाँ से जाके स्मार्ट ऑब्जेक्ट कर लूँगा इसे इस तरह। अब मैं कंट्रोल प्रेस करूँगा और यहाँ पे क्लिक करूँगा तो इसे चारों तरफ सिलेक्शन ऑन हो जाएगा। अब मैं जाऊँगा ग्रेडियंट में और यहाँ से ग्रेडियंट में जाके यहाँ से गोल्डन ग्रेडियंट ले लूँगा मैं, इसे ओके करूँगा। पहले तो मैं आपसे इसका कलर कोड दिखा देता हूँ। यहाँ पर ये रहा इसका कलर कोड, ओके करूँगा और ये कलर का रहा ये कोड और ये कलर का रहा ये कोड, ओके करूँगा। अब मैं जाऊँगा यहाँ पर इसे 95 कर लूँगा मैं इस तरह में और यहाँ पे जाऊँगा, यहाँ पे रख लूँगा डायमंड इस तरह और यहाँ पे ओके करूँगा। तो फाइन दोस्तों, ये डिज़ाइन हमारा रेडी हो गया। तो दोस्तों ये डिज़ाइन आपसे कैसा लगा प्लीज़ मुझे कमेंट करके बताइएगा और अगर मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक जरूर करिएगा। धन्यवाद, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।